मद्ध प्रदेश सीधी जीला के अंदर जल जंगल जमीन जैसे मुद्दा को लेकर और अन्य सरकारी योजना को लेकर के किसान संगोष्टी का आयोजन किया गया तो आज जो आपकी संगोष्टी हो इसके बाद कुछ प्लान आगे गल तैवो पाया है प्लानिंग की चर्चा के बाद प्लानिंग तभी जो जिस अस्तर में हैं संग्ठन को अधिक मजबूत करना है उसरा गरीग के हग के लिए लोगों की आवाज बन करके उंखर होना है सासन प्रसासन तक अपनी बाग मनवानी है सासन की जो योजनाय है गाओं तो कैसे पहुचे इस परमाने चर्चार आज जो संगोष्टी हुई इसमें यह है कि हमारे जो सरकाल चार-पांच जो जो नियम है जो बने हैं एक तो बनन आहनिकार अधिनियम के ताह सभी बंजित्वर्मों को उनके पट्टा मिलें उनके अधिकार मिलें और फूजना ची का के तहा सही तरीका से परमान। उनके प्त्ता मिलें इस वीडियो को देखने वाए लोगों से आप तो श अबिल नगर को प्हिल करना चाहेंगे कि इस देज के ब्यूरोक्रशी इन बंचीतों को पर उखाना चाहते हैं तो इन बंचीतों को हाथ मिलाके गले लगाके आगे आना चाहिए दूसरा जंदेशा मेरा यह है कि यह जो लड़ने वाले लोग हैं इनकी उमर काफी पचा साथ साल के लोग हैं इनकी उमर खौत बची नहीं तो नई पीडियों को सामयाना चाहिए और युबा इस जल जंगल जविंग जैसे इस्यू को टेप उबर करता है तो मुझे लगता है यहाने वाले 25 साल आगे बंचीतों को मदद कर पाए गए मदपरदेश सीदी जिला के अंदर मजोली बलाग, कुस्मी बलाग और रामपूर बलाग के समस्या को जल्द से जल्द ठीक किया जाए ताकि किसान और बंचीत समधाय के लोग कुन्याय मिल सके मैं बीडियो देखने वाले सोताओं से अपील करता हूँ कि अधिक से अधिक हमारे जिला कलेक्टर माननी इसरी विशेश गणपाल जी को फोन कर दबाव डालें जिनका मुबाइल नमबर 6926677 पर फोन कर दबाव बनाएं इनके द्वारा बदला हो सकता है मैं कैलाज सिंग मरावी ग्राम ठोंगा पोस्ट मजवली थाना तहसिल मजवली जिला सिधी मध्य प्रदेश इंडिया अनहर्ड के लिए